Hello students, welcome back GAJANAND ACADEMY YouTube channel. और आ चुके हैं हम Exercise 1.1 के क्वेश्चन नंबर 6 पर। तो क्या कह रहा है क्वेश्चन नंबर 6, चलिए स्टार्ट करते हैं। एक्सप्लेन करना है why this and this is are composite number. अब देखो मैं आपको दो चीज समझाता हूँ। पहले तो कंपोजिट नंबर है क्या, पहले वो समझ लो। अ, जैसे आपने पढ़ा होगा, एक पढ़ा है आपने प्राइम नंबर, हाँ सर पढ़ा है। कौन से होते हैं प्राइम नंबर? जो डिजिट जो है, जो नंबर्स केवल खुद की टेबल में आते हैं, या तो ऐसा समझ लो या फिर केवल खुद से डिवाइड होते हैं। जैसे मैंने कहा 2 3 5 7, इनका कोई फैक्टर नहीं है अदर देन 1, मतलब इनके जो फैक्टर करेंगे तो 2 इंटू वन मिल सकता है, ज्यादा से ज्यादा आपको 3 इंटू वन मिल सकता है और कुछ नहीं मिलेगा, ऐसा ही है। हाँ, या फिर ऐसे समझ सकते हैं कि ये केवल खुद की टेबल में ही डिवाइड होते हैं। 2 है 2 खुद से डिवाइड होगा, जैसे 23 है, एक सेकंड, जैसे 23 ये खुद से डिवाइड होगा और किसी से नहीं होगा, ऐसा है ना, ये प्राइम नंबर होता है। और एक होता है कंपोजिट नंबर। कंपोजिट कौन से होते हैं? जिनके पास एक से ज्यादा फैक्टर है या फिर ये खुद के अलावा किसी और से भी डिवाइड हो सकते हैं। कंपोजिट नंबर आर दोज, मैं लिख देता हूं यहाँ, composite numbers are those whose more than, more than, uh, one factor other than one. ये वन नंबर है और मोर देन वन फैक्टर, में वन को ऐसे ना लिख के ऐसे लिख देता हूं, मोर देन वन फैक्टर, एक से ज्यादा फैक्टर होते हैं। एक से ज्यादा फैक्टर मतलब है 4, सर 2 इंटू टू हो रहा है ना, फिर 1 हो रहा है ना, तो क्या है ये कंपोजिट नंबर है ये, ठीक है। या फिर ऐसा समझ लो, ये ऐसा भी डेफिनेशन हो सकती है कि ये अपनी टेबल के अलावा किसी और से डिवाइड हो सकता है। डिवाइड बाय, इसकी एक डेफिनेशन हो सकती है, डिवाइड बाय इटसेल्फ और अदर नंबर, खुद से भी डिवाइड होगा और किसी और से भी। जैसे कि 4 है, 4 4 से डिवाइड हो सकता है, हाँ सर हो सकता है। 2 से भी हो सकता है, हाँ सर हो सकता है। ऐसा मत कहना 1 से भी हो सकता है, 1 को हटा दो थोड़ी देर के लिए ना, मैं 1 के अलावा जो नंबर है उनकी बात कर रहा हूँ। ये समझ में आ गया कंपोजिट नंबर, ठीक है। यानी कि अगर आपके पास दो फैक्टर मिल जाए, मैं आपसे कहूँ 120 कंपोजिट है क्या, हाँ, आप कहोगे सर ये ऐसे लिखा जा सकता है कि जो नंबर ऐसे लिखे जाते हैं ना, दो ब्रेक, दो मतलब ब्रेक होके लिखे जा सकते हैं, वो कंपोजिट नंबर है, सिंपल, मतलब ये शॉर्ट में समझ लो आप। अब देखो फर्स्ट वाला नंबर आपका seven into eleven into thirteen plus thirteen, क्या करूं, 13 कॉमन ले लिया, इधर से 13 निकला तो seven into eleven plus one बचा, इधर thirteen seventy seven plus one और ये हो गया 78। अब आप देखो यहाँ पे दो फैक्टर मिल गए क्या? हाँ सर मिल गया ना, मतलब दो मिलेंगे या दो से ज्यादा भी मिल सकते हैं आपको, मतलब दो मिल सकते हैं और दो से ज्यादा भी मिल सकते हैं। यहीं एंड कर देते हैं इसको, ठीक है। यहाँ पे क्या देखा हमने, composite number are those whose have more than one factor, एक से ज्यादा फैक्टर है, हाँ सर है, तो ये क्या हो गया, so it is composite number because it have more than, more than कितने फैक्टर हो रहे हैं, मोर देन वन फैक्टर। बताओ ये चीज समझ में आई क्या? हाँ सर ये तो आ गई समझ में, मोर देन वन फैक्टर हो गया ना यहाँ पे, मोर देन वन फैक्टर, वही डेफिनेशन ही समझा रहा हूँ आपको, क्लियर है? आगे देखो, अब इसका सेकंड वाला क्वेश्चन देखो आप क्या कह रहा है। सेकंड वाला, सेकंड वाला कह रहा है आपको seven into six into five into four into three into two into one plus five. अब यहाँ क्या करें सर, फाइव कॉमन ले लेते हैं, फाइव कॉमन निकालोगे इसमें से देखो seven into six into four into three into two into one बचेगा, इधर प्लस वन। इनको मल्टीप्लाई करोगे तो वन जीरो जीरो एट आएगा। अब आप मल्टीप्लाई कर लेना, मैंने कर रखा है पहले से, फाइव और ये वन जीरो जीरो नाइन। अब यहाँ देखो, यहाँ भी आपके पास दो फैक्टर आ गए हैं क्या? बिल्कुल, तो yes it is also composite number. क्यों? क्योंकि यहाँ भी आपके पास क्या है, मोर देन वन फैक्टर है, एक से ज्यादा जहाँ आपको फैक्टर दिख जाए, टुकड़े दिख जाए। अब देखो इसका मतलब ये देखो, ये, ये फाइव से भी डिवाइड हो जाएगा और वन जीरो जीरो नाइन से भी डिवाइड हो जाएगा, ये थर्टीन से भी डिवाइड हो जाएगा, सेवेंटी एट से भी डिवाइड हो जाएगा। ये कहना चाह रहा हूं मैं आपको, समझ में आ रहा है कुछ आपको? ये कहना चाह रहा हूं मैं आपको, इसके अंदर जो फैक्टर होते हैं एक से ज्यादा आ जाते हैं वो कंपोजिट नंबर है। तो ये मैंने कंपोजिट नंबर की फॉर्म में चेंज कर दिया, लाइक दैट. क्लियर है? आप इसको नोट कर लेना एक बार अच्छे से अपनी कॉपी के अंदर। और ये इसका रीजन है, so it is composite number because it have more than one factor. थोड़ी सी राइटिंग का इशू लगेगा आपको, बट हाँ थोड़ा सा मतलब बैठता नहीं है टैब के ऊपर पढ़ाने में, तो राइटिंग थोड़ी सी धीरे धीरे सुधर जाएगी, बट बाकी सारी चीजें कंसेप्ट समझ में आ रहा है ना, हाँ तो ओके है। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, गुड बाय।